Lok Sabha चुनाव से पहले Congress में भगदड़ मची हुई है। Congress के बड़े नेता party छोड़कर भाग रहे हैं और आला कमान की पोल खोल रहे हैं। Rahul Gandhi Bharat Jodo Nyay Yatra के जरिए Congress को मजबूत करने चले थे, लेकिन जब से Rahul की यात्रा शुरू हुई है तब से Congress के कई बड़े नेता party से इस्तीफा दे चुके हैं। दोस्तों, Congress अब वो उजाड़ राजनीतिक बगिया बन चुकी है जिसको कोई माली अपनी मेहनत से सींचना तक नहीं चाहता। Congress के गुलिस्तान से कई पुराने फूल अब जा चुके हैं। जो नेता अब Congress छोड़कर जा रहे हैं उन सभी के मन में एक ही टीस है कि अब Congress में कोई सुनवाई नहीं होती। जो सुधार की बात करेगा उसे Congress में इतना परेशान कर दिया जाएगा कि वो party छोड़कर ही चला जाएगा या उसे हाशिए पर ढकेल दिया जाए। एक ही दिन में Congress के बड़े नेताओं ने party से इस्तीफा दे दिया। कैसे Congress को लगा है बड़ा झटका, बताते हैं आपको सब कुछ डिटेल में। दरअसल महाराष्ट्र Congress को दो बड़े झटके लग चुके हैं जो Lok Sabha चुनाव 2024 से पहले Congress के लिए बड़े नुकसान के तौर पर देखे जा रहे हैं। एक झटका Milid Deora के रूप में लगा, दूसरा Baba Siddiqui के तौर पर। Congress का आंगन अब सूना होता जा रहा है। Congress में अब वही बचे हैं जिन्हें अपने रिटायरमेंट की उम्र काटनी है या वो स्वामी भक्ति कर के कोई ना कोई पद वहां पर लेना चाहते हैं। Congress अब देश की राजनीति में ना तीन में बची है और ना ही तेरह में, क्योंकि जो लोग सुधार की बात करते हैं वो इतना परेशान कर दिए जाते हैं कि party छोड़कर ही चले जाएं। जैसे कि Baba Siddiqui 48 साल तक Congress में रहने के बाद महाराष्ट्र Congress के जाने माने नेता Baba Siddiqui ने party छोड़ दी है। वहीं party से नाता तोड़ने के बाद Baba Siddiqui ने कहा है कि हम जिस परिवार में इतने साल रहे, मैं उस परिवार के अंदर भी बहुत इशू उठाता रहा, कुछ तो हुआ होगा इसीलिए हटा। जब लगता है कि हट जाना चाहिए तो हट जाना चाहिए। मेरा सफर इंदिरा गांधी जी से लेकर Rahul Gandhi जी तक रहा। Baba Siddiqui ने कहा कि मुझे फैसला लेना था और मैंने फैसला ले लिया, कोई मुझे मजबूर क्यों करेगा, मैं वयस्क हूँ। जब आपको कोई बात समझ में ना आए और बार-बार कहने पर भी उसमें सुधार ना हो तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि अब आपकी कोई जरूरत नहीं और आपको आगे बढ़ जाना चाहिए, इसीलिए मैं आगे बढ़ गया हूं। तो देखा आपने कैसे इस्तीफे के बाद Baba Siddiqui ने भी कहा कि Congress में उनकी सुनने वाला कोई नहीं था। दरअसल Congress में सिर्फ गांधी परिवार की चलती है और बाकी जो नेता गांधी परिवार के रिमोट से चलते हैं उन्हें ही party से आगे बढ़ावा मिलता है। Rahul Gandhi BJP से मुकाबला करने चले हैं, लेकिन अपने नेताओं को अपने साथ जोड़कर नहीं रख पा रहे हैं। इसके अलावा मध्य प्रदेश में भी Congress को बड़ा झटका लगा है। मध्य प्रदेश में Congress के प्रवक्ता विवेक गुप्ता ने BJP का दामन थाम लिया। विवेक गुप्ता ने मुख्यमंत्री मोहन यादव की मौजूदगी में BJP ज्वाइन की। BJP में शामिल होकर विवेक गुप्ता ने कहा कि जिस party ने भगवान राम की प्राण प्रतिष्ठा में जाने का निमंत्रण ठुकरा दिया हो, जो party जनविरोधी काम कर रही हो, ऐसी party को छोड़ना बेहतर समझता हूं मैं, इसीलिए जनहितैषी कार्यों के लिए मैंने BJP ज्वाइन की है। तो देखा आपने कैसे Rahul Gandhi की यात्रा के बीच Congress में इस्तीफे की झड़ी लगी हुई है। ऐसा लग रहा है कि जैसे चुनाव तक Congress में सिर्फ गांधी परिवार और उनके कुछ खास लोग ही बचेंगे। Bureau report, OMH News.
और भी वीडियोस देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं।